जय माता दी। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में। 29 अप्रैल से लेकर 3 मई तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय वैशाख मास के शुक्ल पक्ष का समय है और मिथुन राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 29 तारीख बुधवार से। 29 तारीख बुधवार को सुबह षष्ठी तिथि और शाम को सप्तमी तिथि रहेगी। पुनर्वसु नक्षत्र होगा। चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे और बृहस्पति का नक्षत्र पूरे दिन बना रहेगा। यह दिन आपके लिए बेहद खास होगा। दिन आपके लिए भाग्यशाली है। एक्स्ट्रा इनकम बन सकती है और इनकम के नए सोर्स तैयार हो सकते हैं। घर बैठे भी आपको सुनहरे अवसर मिल सकते हैं। कोई नई प्लानिंग सक्सेस हो जाएगी और आपको आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। इस समय में जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों को विशेष फायदा होगा। सरकारी विभागों से जुड़े लोगों के काम की तारीफ होगी और इस समय में विशेष मान सम्मान की प्राप्ति होगी। कोई आपको आगे बढ़ाने में आपकी मदद करेगा, आपकी सिफारिश भी कर सकता है। करियर के लिहाज से समय बेहतरीन होगा। नई नौकरी तलाश कर रहे लोगों को शुभ समाचार प्राप्त होंगे। यह समय आपको अपने पिताजी से भी लाभ की प्राप्ति होगी। वैवाहिक जीवन इस दिन खुशहाल रहेगा। सेहत बहुत अच्छी रहेगी और हर प्रकार से घर परिवार में भी सुख शांति बनी रहेगी। शिक्षा के क्षेत्र में पढ़ाई लिखाई में भी आपका मन लगेगा और आपकी लव लाइफ भी खास रहेगी। हर प्रकार से यह दिन आपके भाग्य को मजबूत करेगा और आपकी धन संबंधी समस्याओं को दूर करेगा। पुराने मुश्किल काम अधूरे काम बनते हुए भी दिखाई देंगे। बात करें 30 तारीख गुरुवार की, इस दिन सुबह सप्तमी तिथि और शाम को अष्टमी तिथि रहेगी। पुष्य नक्षत्र होगा। चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे। शनि का नक्षत्र रहेगा। इस दिन आपका भाग्य बहुत मजबूत होगा। मेहनत करने को आप तैयार रहेंगे और मेहनत भी बढ़ेगी। अपने कामों की तरफ फोकस्ड रहेंगे और आप जी तोड़ मेहनत करेंगे। आगे बढ़ने का प्रयास होगा। कुछ मानसिक चिंताएं बेवजह से हो सकती है। पुरानी बातों को सोचकर मन परेशान नहीं करना चाहिए। इस दिन आपको अपनी सेहत का भी खास ख्याल रखना है। खाने पीने का ख्याल रखें और यात्राओं में थोड़ी सावधानी रखें। इस दिन घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। हर प्रकार से आपको अपने बोल में मिठास रखने का भी प्रयास करना है और किसी भी तरह से वाद विवाद ना हो, इस बात का ख्याल रखें। इसके अतिरिक्त स्थितियां आपके पक्ष में होंगी। कारोबारिक स्थितियां अच्छी होंगी, लेकिन इस दिन आपको मेहनत अधिक करनी पड़ सकती है। नौकरी करने वालों पर काम का कुछ प्रेशर बन सकता है और काम का दबाव बन सकता है, जिस वजह से शारीरिक और मानसिक थकान बन सकती है। इसलिए आपको इस दिन बड़े रिस्क भी नहीं लेने चाहिए। बात करें एक तारीख शुक्रवार की, इस दिन सुबह अष्टमी तिथि, शाम को नवमी तिथि रहेगी। आश्लेषा नक्षत्र होगा। चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे। बुध का नक्षत्र रहेगा।
इस दिन आपको गुप्त धन की प्राप्ति हो सकती है। लॉटरी द्वारा धन मिल सकता है, अचानक धन लाभ होगा और रुका फंसा धन भी मिल सकता है। परिवार से भी अच्छा सहयोग मिलेगा, नए कामों को मंजूरी मिलेगी, घर परिवार से धन दौलत मिलेगी और पुरानी संपत्ति के वाद विवाद दूर होंगे, बड़ा फायदा मिलेगा। भौतिक सुख बढ़ते हुए दिखाई देंगे, मनपसंद चीजें प्राप्त होंगी, जमीन जायदाद के कामों में भी सफलता मिलेगी, नए निवेश से लाभ की प्राप्ति होगी, इन्वेस्टमेंट के मामलों में आप लकी साबित होंगे, नए संबंध बन सकते हैं, नई मित्रता बन सकती है और यह ऑनलाइन भी बन सकती है और नए रिश्तों के चलते मन में प्रसन्नता बनेगी। एक दूसरे से बातचीत करने में भी आपको सुकून की प्राप्ति होगी। यह समय आपके लिए बहुत जबरदस्त होगा। विशेष मान सम्मान आपको प्राप्त होगा। सामाजिक कार्यों में भी रुचि बढ़ सकती है। अपने काम के साथ साथ आप दूसरों की भी मदद करने वाले हैं और यह समय आपके लिए आपकी किस्मत को मजबूत करने वाला है। दोस्तों, बात करें दो तारीख शनिवार की, इस दिन दशमी तिथि रहेगी, मघा नक्षत्र होगा, चंद्रमा सिंह राशि से गोचर करेंगे, केतु का नक्षत्र रहेगा। इस दिन आपको किसी भी काम में बहुत ज्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। आप अपने मान सम्मान के चलते अधिक खर्चे कर सकते हैं। आपको अनावश्यक खर्चों से बचना है, अपनी जेब के हिसाब से चलना चाहिए। इस दिन आपको यात्राओं में थोड़ी सावधानी रखनी है। बेवजह की अनावश्यक ही यात्राएं भी हो सकती हैं और मजबूरी में भी आपको घर से बाहर जाना पड़ सकता है। ना चाहते हुए भी आपको कुछ काम इस दिन करने पड़ेंगे, जिस वजह से मन परेशान भी होगा। काम करने में आपकी रुचि नहीं रहेगी। इस दिन मन में भटकाव आ सकता है, इसलिए अपनी कंसंट्रेशन को बेहतर करें और अपनी मेहनत पर विश्वास रखें। किसी भी प्रकार से आपको मेहनत से पीछे नहीं हटना चाहिए। अपनी सेहत का ख्याल रखें, ट्रेवलिंग में जल्दबाजी ना करें। बात करें तीन तारीख रविवार की, इस दिन एकादशी तिथि रहेगी, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र होगा, चंद्रमा सिंह राशि से गोचर करेंगे, सूर्य का नक्षत्र रहेगा। यह दिन आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा, सोच को नियंत्रण में रखेगा और एक पॉजिटिव एनर्जी को आप महसूस करेंगे। हर प्रकार से मुश्किल कामों को आप इस दिन अपने लिए आसान बना रहे हैं। किस्मत का साथ मिलेगा, भाई बहनों का सहयोग, मित्रों का सहयोग भी मिलेगा और पुराने अधूरे काम बनेंगे। इस सप्ताह के जो काम आपके अब तक नहीं बन पाए थे वो रविवार को बन सकते हैं। रविवार का दिन बेहद खास भाग्यशाली है और यह दिन आपसी संबंधों में भी मिठास भरेगा। दोस्तों, हर प्रकार से यह दिन धन दौलत के मामले में भी आपके लिए लक्की साबित होगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी जरूर लिखें।